एक बिहारी सब पर भारी। वैसे तो इस कहावत को यहाँ के top class I A S, I I Tians और आई I am graduate सच साबित करके दिखाते हैं, लेकिन इतना टैलेंट होने के बावजूद इस स्टेट में कोई भी अच्छी इंडस्ट्री आना ही नहीं चाहती। वैसे तो सी एम नीतीश कुमार का कहना है कि बिहार एक लैंडलॉक्ड एरिया है, जहां पोर्ट न होने की वजह से मेजर इंडस्ट्री इस स्टेट से दूर भागती हैं। लेकिन क्या नीतीश कुमार का यह बयान पूरी तरह से सच को बयां करती है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि राजस्थान, पंजाब और हरियाणा जैसे और भी कई सारे स्टेट्स हैं जो कि लैंडलॉक्ड होने के बावजूद कंपनीज की पहली पसंद बने हुए हैं। तो आखिर क्या है असली सच्चाई बिहार में मेजर इंडस्ट्रीज के ना होने का, चलिए डिटेल में जानते हैं। अब दोस्तों इसमें कोई डाउट नहीं है कि किसी भी इंडस्ट्री के पास पोर्ट मौजूद होना उसके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि इससे उन्हें एक बेटर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिलती है, जिसके जरिए वे आसानी से मरीन रूट्स को एक्सेस करके हर तरह के मटेरियल्स को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट बहुत कम खर्चों में कर सकते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत कंपनीज आजकल उन इलाकों में भी अपनी इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश करना पसंद कर रही हैं जो कि पोर्ट से कोसों दूर हैं। एग्जाम्पल के लिए राजस्थान, हरियाणा और पंजाब को ले लेते हैं। राजस्थान सरसों, राई, बाजरा और ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो वहीं दूध व मसालों का इंडिया में सेकंड लार्जेस्ट। साथ ही यहाँ अलग अलग तरह के चालीस हजार से भी ज्यादा इंडस्ट्रीज हैं, जिनमें टेक्सटाइल, सीमेंट, सेरेमिक और ऑटो जैसे कई सारे उद्योग शामिल हैं। अब हरियाणा की बात करें तो यह राज्य सालों से ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग का हब बना हुआ है और I T के फील्ड में भी इसने काफी तेजी से ग्रो किया है। और दोस्तों वहीं अगर हम बात करें पंजाब की, तो वो गेहूं का सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर तो है ही, लेकिन यहाँ I T companies, leather work, semiconductors और स्पोर्टिंग गुड्स जैसे सेक्टर्स भी दिखाई देते हैं। तो ऐसे में यह कहना कि बिहार में इंडस्ट्रीज इसलिए जाना नहीं चाहती क्योंकि वहां पर पोर्ट नहीं है, मेरे हिसाब से ये स्टेटमेंट बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करती है। पर दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, बिहार हमेशा से ही इंडस्ट्रियलाइजेशन से इतना दूर नहीं था, बल्कि कुछ दशक पहले तो यह मेजर ट्रेडिंग हब हुआ करता था। असल में बिहार फर्टाइल लैंड से रिच है और यहाँ धान व गेहूं की खेती बहुत बड़ी संख्या में की जाती है। इसके अलावा बिहार की शाही लीची, मखाना और अमरूद जैसे कई सारे फ्रूट्स देश से लेकर विदेशों में भी काफी फेमस हैं, जिसकी सप्लाई पहले काफी बड़े लेवल पर की जाती थी। ब्रिटिश शासन के समय पटना एक मेजर ट्रेडिंग सेंटर के रूप में भी उभरा था और आजादी के बाद जहां देश में इंडस्ट्रियलाइजेशन लगभग ना के बराबर था, वहीं बिहार और वेस्ट बंगाल पूरे देश के इंडस्ट्रियल स्पॉट बने हुए थे। एक्चुअली बिहार के अंदर काफी बड़ी मात्रा में मिनरल्स मौजूद थे, इसीलिए कंपनीज इन माइंस के करीब ही लोकेट होना चाहती थी ताकि रॉ मटेरियल या मिनरल्स के ट्रांसपोर्टेशन में उन्हें ज्यादा समय या पैसे न खर्च करना पड़े। अब दोस्तों क्योंकि ज्यादातर इंडस्ट्री सिर्फ बिहार की तरफ ही जा रही थी, इसीलिए उस समय के पी एम जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ बावन में फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी लेकर आए और माल ढोने में लगने वाले खर्च पर सब्सिडी देने लगे। अब जाहिर सी बात है कि सब्सिडी पाने के बाद कंपनीज को रॉ मटेरियल या मिनरल्स के लिए बिहार या इसके जैसे बाकी के माइंस वाले स्टेट्स का रुख करने की जरूरत नहीं थी और इंडस्ट्रीज पूरे देश में कहीं पर भी स्टेब्लिश की जा सकती थी। इसके अलावा जो इंडस्ट्रीज वहां पर पहले से मौजूद थी वो भी खराब पॉलिसीज और कई दूसरी प्रॉब्लम्स की वजह से बंद होती चली गईं।
इस तरह बिहार की वो इमेज जो ब्रिटिश शासन या उससे पहले हुआ करती थी, वो वक्त के साथ खराब होती चली गई। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि पिछले चालीस पचास सालों में बहुत से ऐसे स्टेट या शहरों में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है जो डेवलपमेंट के मामले में पहले काफी पीछे हुआ करते थे। लेकिन फिर सवाल तो यही उठता है कि आखिर बिहार में यह बदलाव क्यों देखने को नहीं मिला। असल में दोस्तों इसके पीछे कई सारे मेजर रीजंस हैं, जिसमें पहला है अनअवेलेबिलिटी ऑफ सफिशिएंट लैंड। किसी भी कंपनी को एस्टेब्लिश करने के लिए जमीन के एक बड़े टुकड़े की जरूरत होती है, लेकिन इस जमीन को बिहार में हासिल करना कंपनीज के लिए लोहे के चने चबाने जितना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ की जमीन बहुत ही ज्यादा उपजाऊ है, जिसकी वजह से बिहार के छप्पन परसेंट से भी ज्यादा जमीन पर खेती होती है। इस स्टेट की लगभग अस्सी परसेंट पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट है और यही वजह है कि जमीनों को हासिल करने में दो मेजर प्रॉब्लम्स आती हैं। पहली ये कि यहाँ के लोग खेती पर ही निर्भर हैं, तो फिर अपनी जमीन किसी भी हाल में अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहते, क्योंकि यही उनके रोजी रोटी का एकमात्र जरिया है। दूसरा रीजन ये है कि यहाँ आमतौर पर लोगों के पास जमीन के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, लेकिन फैक्ट्री लगाने के लिए क्योंकि एक बड़ा एरिया चाहिए, ऐसे में अगर कोई कंपनी यहाँ जमीन लेना चाहे तो उसे एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे लोगों से बात करके जमीन को बेचने के लिए एग्री करना पड़ता है। अब अगर गवर्नमेंट भी किसी कंपनी को जमीन देना चाहे तो उसके लिए भी ये बहुत उलझा हुआ और मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पाँच हेक्टेयर जमीन पाने के लिए भी बीस से तीस अलग अलग लोगों से बातें करनी पड़ सकती हैं। यानी कि बिहार के लोगों से उनकी जमीन लेना एक बहुत ही टाइम टेकन प्रोसेस बन जाता है और इसमें कई तरह की परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। बिहार में इंडस्ट्रीज के एंटर न होने का इकोनॉमिस्ट जो सेकेंड रीजन देते हैं वो है बैड बिजनेस हिस्ट्री। बिहार कुछ साल पहले तक चीनी और चावल का बहुत बड़ा उत्पादक था, लेकिन आज इस स्टेट के तीन हज़ार राइस मिल्स में से दो हज़ार तो बंद हो चुके हैं और दोस्तों कुछ इसी तरह से तैंतीस शुगर मिल्स में से भी अठारह पर तो ताले लग चुके हैं। और यही वजह है कि उन्नीस सौ साठ में देश का चालीस परसेंट शुगर अकेले बिहार प्रोड्यूस करता था, जो कि अब घटकर सिर्फ दो परसेंट रह गया है। अब इन राइस मिल्स के बंद होने के पीछे की वजह थी करोड़ों का घोटाला और इलीगल वसूली। वहीं चीनी मिल्स गवर्नमेंट के जबरन कब्जे की वजह से बंद हो गई। एग्जाम्पल के लिए उन्नीस सौ बावन में कई किसानों ने अपनी जमीन एक प्राइवेट कंपनी को दी थी, जिसके बाद से वारिसलीगंज चीनी मिल स्टैब्लिश हुआ था। उन्नीस सौ छिहत्तर में चीनी के रिकॉर्ड प्रोडक्शन की वजह से सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस मिल को गोल्ड मेडल से भी सम्मानित किया था। लेकिन उन्नीस सौ सतहत्तर में बिहार स्टेट शुगर कॉर्पोरेशन ने इस मिल को अपने कब्जे में ले लिया और इसे अगले सोलह सालों तक बहुत ही अव्यवस्थित ढंग से चलाया, जिसकी वजह से आखिरकार उन्नीस सौ तिरानवे में इसे बंद कर दिया गया। इसके अलावा उन्नीस सौ चौहत्तर में सहरसा के बैजनाथपुर गांव में पेपर मिल की भी शुरुआत हुई थी, जिसका गोल डेली पाँच टन पेपर बनाने का था, लेकिन फंड्स की कमी की वजह से ये मिल भी उन्नीस सौ सतासी में बंद हो गई। ये फैक्ट्री पचास एकड़ जमीन पर बनी थी, जहां पहले गरीब किसान खेती करके अपना पेट भरते थे, यानी कि उनके हाथ से जमीन भी गई और मिल भी नहीं रही।
आपको जानकर हैरानी होगी कि स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड ने भी बिहार के फतुहा में अपनी फैक्ट्री लगाई थी, जहां विजय सुपर स्कूटर बना करता था। इसके अलावा पटना से अस्सी किलोमीटर दूर मढ़ौरा में मॉर्टन चॉकलेट की कंपनी थी और कई सारे बनियान बनाने वाले कारखाने भी। साथ ही बिहार वेजिटेबल ऑयल, सीमेंट और केमिकल्स बनाने के लिए भी काफी फेमस था। लेकिन धीरे धीरे इन सभी इंडस्ट्रीज पर ग्रहण लगता चला गया और बिहार ने अपनी खराब व्यवस्था की वजह से अपने इन अनमोल रत्नों को खो दिया। Number three, weak policy implementation. अब दोस्तों, बिहार सरकार इंडस्ट्रीज को इनवाइट करने के लिए कई सारी नई नई पॉलिसीज तो बनाती है, लेकिन जब उनको इम्प्लीमेंट करने की बारी आती है तो फिर कंपनीज को निराशा के अलावा कुछ भी हाथ नहीं लगता। दो हज़ार पंद्रह में नीतीश सरकार ने एक पॉलिसी की शुरुआत की थी जिसे पोस्ट प्रोडक्शन पॉलिसी का नाम दिया गया था। इसके तहत पहले ऑनर्स को अपनी फैक्ट्री बिहार में स्टैब्लिश करनी होगी, इसके बाद से गवर्नमेंट उन्हें सब्सिडी या फिर इसके अलावा बाकी के बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगी। लेकिन सरकार के पास्ट रिकॉर्ड को देखते हुए कंपनीज को यह पॉलिसी अट्रैक्ट नहीं कर पाई, क्योंकि दो हज़ार छह में नीतीश कुमार ऐसी ही एक इंडस्ट्री पॉलिसी लेकर आए थे जो देखने में तो कंपनीज के लिए काफी प्रॉफिटेबल थी, लेकिन इस पॉलिसी के तहत जिन्होंने भी बिहार में अपनी फैक्ट्री या ऑफिसेज लगाए उन्हें पछताने के अलावा कुछ भी हाथ नहीं लगा। एक्चुअली बिहार सरकार इन्हें जो भी सब्सिडी प्रोवाइड करने वाली थी वो कभी भी उन्हें दी ही नहीं गई। इस मामले में कई सारे केसेस भी चले और दो हज़ार दस में पटना हाई कोर्ट ने अथॉरिटीज को इसके लिए काफी फटकार भी लगाई। कई कंपनीज ने दावा किया कि कोर्ट का चक्कर लगाना और सब्सिडी के लिए लंबे समय तक केस लड़ना पूरी तरह से समय की बर्बादी है, इसीलिए जहां की पॉलिसी अच्छी हो वहीं पर जाना ज्यादा सही होगा। इस सब के अलावा बिहार स्टार्टअप पॉलिसी दो हज़ार सत्रह के तहत नीतीश कुमार ने स्टार्टअप्स को पाँच सौ करोड़ रुपए का फंड देने की बात कही थी, लेकिन बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं जिनकी शिकायत है कि सरकार से उन्हें कभी भी फंड मिले ही नहीं। अब सब्सिडी मिले या ना मिले, लेकिन इन सभी रीजंस की वजह से बिजनेस ऑनर्स को इतना जरूर आइडिया हो गया था कि अगर बिहार में अपनी इंडस्ट्री लगानी है तो फिर गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें कोई भी सपोर्ट नहीं मिलने वाला। Number four, dirty casteism politics. अब इतिहास में झांक कर देखें तो बिहार की राजनीति में जातिवाद जैसा मुद्दा हमेशा से नहीं था, लेकिन जब से आर जे डी के प्रमुख लालू यादव मुख्यमंत्री पद के दावेदार हुए तब से निचली जातियों में उनके लिए खूब क्रेज देखने को मिला, और मिलता भी क्यों ना जब वो विकास की जगह सिर्फ उन्हें सम्मान दिलाने का वादा कर रहे थे। इस राजनीति का नतीजा ये हुआ कि डेवलपमेंट लोगों के लिए कोई मुद्दा ही नहीं रहा और इंडस्ट्रियलाइजेशन ने दम तोड़ दिया। बिहार में क्राइम बहुत ज्यादा बढ़ गया, जगह जगह दंगे होने लगे, यहाँ तक कि हालात तो ये हो गए थे कि रात सात बजे के बाद लोग अपने घर से निकलने में भी डरते थे, क्योंकि रास्ते में रोककर उनकी बाइक या फिर कार छीन ली जाती थी। गुंडागर्दी इतनी ज्यादा बढ़ गई थी कि चाहे मासूम जनता हो या फिर आई ए एस ऑफिसर्स, उनकी हत्या करने से पहले क्रिमिनल्स को जरा भी खौफ नहीं होता था। वहाँ सोशल जस्टिस एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम बन गया था और ऐसे माहौल में कोई भी कंपनी अपनी फैक्ट्री भला क्यों ही स्टैब्लिश करती।
हालांकि ये सब तो बहुत पहले की बात है, जबकि आज तो खुद आर जे डी नेता भी इंडस्ट्रियलाइजेशन को भरपूर सपोर्ट करते दिखाई देते हैं। इवन नीतीश कुमार भी आए दिन डेवलपमेंट के लिए नए नए स्टेप्स ले रहे हैं, जैसे कि कुछ समय पहले ही यहाँ पर कई नई सीमेंट फैक्ट्रीज लगाई गई, साथ ही एथेनॉल के प्लांट्स भी लगाए गए हैं। इसके अलावा उद्यमी बिहार, समृद्ध बिहार कैंपेन, एंटरप्रेन्योरशिप अवार्ड और इनोवेशन चैलेंजेस जैसे प्रोग्राम से गवर्नमेंट लगातार यूथ और एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट कर रही है। अब गवर्नमेंट को अपने इन सभी प्रयासों से कितनी सफलता मिलती है ये तो आने वाले टाइम में ही पता चल पाएगा। वैसे बिहार में इंडस्ट्रीज न होने के पीछे आपका ओपिनियन क्या है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।